स्वाध्या यह परम्त्राइब डॉक्टर बाबा साहेब आमबेडकर ओपन युनिवर्सिटी माँ आप सवनू आ चैतन्या युनिवर्सिटी माँ हार्दिक स्वागत छे हुँ प्रोफेसर मनुभाई बीशा आजे आपने इतियास विशय ना एक टोपिक प्राग इतियासिक युग एटले के पूरातन पाशान युग मध्य पाशान युग औने नुतन पाशान युग ए विशय पर आपने केटलिक समझ हुँ आपीश आप सव जानों छो तेम सूरिय माथी आपनी प्रुथ्वी इलेके मानवीनुँ निवास्तान शर्वे जीवोनु निवास्तान एवी प्रुथ्वी करोडो वर्ष पेला उत्पन न थाई हाती आप सव जानों छो तेम ए प्रुथ्वी नी सरुवात्मा उत्पत्ती नी सरुवात्मा उपर नी सपाटीना भागो धीमे धीमे अने क्रमश थंडा पड़ता गया आप एपन जानों छो के एज थंडा पड़ेला भागो उपर ज्याजया पाणी भराया त्या त्या नदियो सरोवरो सागरो महासागरो वगरे अस्तित्व मावे अने एमा जल्चल श्रीव जीव सुरुष्टी नो उत्पन उत्भव धयो एपन आप जानों छो के शरुवात्मा जल्चल जीव सुरुष्टी ज हती त्यार बाद क्रमश जल्चल अने स्थल्चल एवी मिश्र जीव सुरुष्टी नी उत्पत्ती थाई अने एपची मात्र स्थल्चल उनिवर्सिट स्थल्चल जीव सुरुष्टी नो पन उत्भव थयो तामे एपन थोडु गणू जानता जशो के ए स्थल्चल जीव सुरुष्टी माथी क्रमश अपने जानिये छिये तेम चिम्पांजी उरांगु टांग जेवी वानर सुरुष्टी उत्पन थायेली अने डार्वीन ना उत्करांती वादना सिद्धान्त मुजब आ क्रमश मानवी नो जन्म एटले के मानव सुरुष्टी नो जन्म आ प्रुथ्विव पर थायेलो छे आम जो वाजे ये तो आखी प्रक्रिया एक करोडो वर्ष्नी प्रक्रिया ने अंते आपने जोवा मली जे एक री बेचार वर्ष स्वाबसो वर्ष हजार-बेचार वर्ष क्यों 25 पचास अजव हजार वर्ष नी आ वात न थी करोडो वर्ष नी वाद छे अने प्रुथवीनी उत्पत्ती पन करोडो वर्ष पेला था येली अनन त्यार बाद अनेक करोडो वर्ष पची एमा आ जीव सुरुष्टी उत्पन्न थाई छे एटले एक वाद स्पष्ट छे के मानवीनी उत्पत्ती ए थया पची ते जंगलो पहाडो गुफाओ वगेरे मा निवास करतो हतो अने यानू एक मात्र धे यतु खोराक नी प्राप्ती खोराक ए शिकार करीने पशु पंखियो नो शिकार करीने ए मिडवी लेतो अने नदियो के जड़ विस्तारों माथी ए शुद्ध पानी पन पी लेतो हतो बहु वात साची छे के पेटनी भुग संतोष तो अने नदी सरोवर ना पानी पीने जीवन वितावतो ते थयो तेनू जीवन अनेक युगो माथी पसार थे तो गयू साथी पेला हीम युग आवयो त्यार बाद पूरातन पाशान युग आवयो त्यार बाद मध्य युग मध्य पाशान युग आवयो अने ए पची नुतन पाशान युग आवयो ए पची तामर युग आवयो ए पची मिश्रधातु युग आवयो ए पची लोह युग आव जानवजात पसार थाये ली छे वाजसाची छे के आपने एपन जानवानी थोड़ी कोशिश करिये के भारत मा पाशान युगीन संस्कृतियोनू संशोधन इस मिशन अडार्शो त्रेसथ मां सव प्रथम वार आर्केयोलोजीकल सर्वे साथे संबंदित अधिकारी रोबर्ट ब्रूस फूट द्वारा करवामा आवि होतु तेमना उत्खननना प्रयासोने परीडा में आपने जानिये छे तेम सव प्रथम वार चेन्नाई युलेके जुनू मद्रास नी नजिक पल्ला वरम क्यारेक तो पल्लाव वरम पन बोलाई छे नामना स्तले थी सव प्रथम वार पाशान, युगिन ओजारो सोधायन हाता अने ओजारो नी साथे-साथे दक्षिन भारत और प्रथम और आवाज ओजारो क्ये आवाज अवशेशो होई शके तेनो अंदेशो ए पुरातव विदो ने आवता बाउँ स्वभाविक्रिते बीजे पन गणीवधी जग्याये उ इलेके अधार सोने 63 ना वर्ष बाद, 67 वर्ष पची, ओगली सोने 30 स्मा, स्री M.C. बकीटे, कुरुष्णा नदीना तट प्रदेशों मा गणी जग्याई संशोधनों कर्या। विलियम किंग, ब्राउन, काकवर्न, C.L. कार्लाइन, जेवा विद्वानों पन गणी सोधो करी, जेना परिणा में गणी मोटी संख्यामा पाशान युगिन, इलेके पुरातन पाशान युगिन, ओजारों अने अउशेशों आपनने प्राप्त थाया हाता। बहुत स्वाभावी क्रिते थोड़ा कागलव दिये तो, पांच वर्ष पछी, एलेके ओग्नी सोने पांत्रीस मां, D. टेरा, तथा पीटर्सन द्वारा, था एलेकेंब्रीज अभियान द्वारा, शीवालीक हिमालेन नी तलेटी मां वेलू छे, एक भाग छे, सीवालीक परवतोनी तलेटी मां व्यापक प्रमाण मां पाशान युगीन संशोधनो थाया, अने अन्तमा सर मार्टीन वीलर द्वारा, भारतिय प्रागाईतियासिक युग नों व्यवस्तितरीते अनुक्रम गोठवी ने भारतिय पाशान युग ने इतियासनी काल घणना मा इलेके क्रोनोलोजीक मा स्थान मल्यू इस्वीशन ओगणी सो पचास मा इलेके पंदर वर्ष बाद स्टुवर्ट पिगटन ए लखेलू प्रसिद्ध पुस्तक प्री हिस्टोरिक इंडिया याद राग्यो मित्रो आग ग्रंथनू नाम याद राखवा जेवुचे प्री हि प्रागईतियासिक युग ने एलेके इंडियान प्री हिस्ट्री ने आपने पाशाण युग ने नामे ओळखिये छी आ धस्टोनेज एलेके पाशाण युग ए 25 लाख वर्ष पहलानी वाच्छे 25 लाख वर्ष इस्वीशन पुर्वे थी शरू करीने इस्वीशन लाम्बा गाला ने आवरी ले छे, जरा सविस्तर एनो अभ्यास करिये तो आ पाशान युग ने मुख्यत वे त्रोण विभाग मा वेची सकाए, एक पुरातन पाशान युग जेने आपने प्यलियो लोथिक एज कईये छिये, आ पेलियो लिथिक एज ए इस्वीशन पूर्वे 25 लाख थी शरू करीने इस्वीशन पूर्वे 10,000 वर्ष शुदी चाले। त्यार बाद मद्य पार्षान यूग एलेके मैसोलिथिक एज ए इस्वीशन पूर्वे 8000 वर्स्ती शरू करीने इस्वीशन पूर्वे 4000 वर्स दिये चाल्यों अने ए पची छेल्लो पार्षान यूग नो छेल्लो तबक्को इलेके नूतन पार्षान यूग जैने नियोलिथिक एज तरीके ओलखवा मावे छे ए इस्वीशन पूर्वे 9000 वर्स्ती शरू करीने इस्वीशन पूर्वे 1000 वर्स दिये चाले रो हवे आपने आज ये पूरातन पाशान यूग छे एने पन त्रण विभाग माजो वेची लईए तो एक पूर्व पूरातन पाशान यूग बी जो मद्य पूरातन पाशान यूग अने छेल्ले उच्च पूरातन पाशान यूग जैने अनुक्रमे लोर पेलियोलेथिक एज Middle Paleolithic Age अने Upper Paleolithic Age तरीके ओडखवामा आवेज पूर्व पूरातन पाशान युग ए 25 लाख इस्विशन पूर्वे थी शरू करीने इस्विशन पूर्वे 9 लाख वर्स्तु दी चालेनों यहले घणो लामबो समय चे आप जोई शकोच त्यारबाद मध्य पूरातन पाशान युग जैने Middle Paleolithic Age केवामावे छे ए 9 लाख इस्विशन पूर्वे थी शरू करीने इस्विशन पूर्वे 40,000 वर्स्तु दी चाले दो अने उच्य पूरातन पाशान युग जैने Upper Paleolithic Age तरीके ओडखवामावे छे ए 40,000 इस्विशन पूर्वे थी शरू करीने 10,000 इस्विशन पूर्वे सुधी ए लामबो चाले लोज पूरातन पाशान युग नी आपने जरा डिटेल मा वाद करीये तो दे पिलियोलिथिक एज जेने आपने Old Stone Age तरीके ओडखिये छे एमा मनुस्य पोताना जीवन नो सौथी लामबो काल आज युग मा वीतावेव हतो आ एज समय हतो के जारे मनुस्य प्रक्रुती साथे संगर्ष करीने जीवन जीवानी कला अने क्षमता केलवी हती इले के Art of Life अने Ability ए एना मुख्य गुणो आमाथी तरी आवे जे आ युग पूरातन पाशान युग तरीके ओडखाई जे पाशान युग के जेनो समय अमना जा आपणे कव्यूतें इस्वीशन पूर्वे 25 लाख वर्षती सरू करीने इस्वीशन पूर्वे एक अजार वर्षती चालेलो जे जन अत्रण भाग छे एक पुरातन पाशान यूग जे 25 लाख इस विशन पूर्वे थी सरू करिने 10 हजार इस विशन पूर्वे सुधी चालेलो त्यारबाद मध्य पार्षान यूग जे आठ हजार इस विशन पुर्वे थी सरू करीने, चार हजार इस विशन पुर्वे सुधी चालेलो अन्य एपची नूतन पार्षान युग जे 9000 इस वीशन पूर्वे थी सरू करीने इस वीशन पूर्वे 1000 वर्षुदी चालेलो पैकि प्रथम भाग एटले के पुरातन पार्षान युग विशे आपने या सव विशेश विशलेशन जो करीये तो पुरातन पार्षान युग जेने में हमलाज वाद करी तेम इस वीशन पूर्वे 25 लाख वर्षोथी सरू करीने इस वीशन पूर्वे 10,000 वर्षुदी जे चालेलो छे ए ना पंत्रण भाग मां विभाजित करी शकाई पेलो पेलियोलिथिक लोवर पेलियोलिथिक युग जेने पूर्व पूरातन पार्षान युग तरीके आपने वोडखिये छे जे इस वीशन पूर्वे 25 लाख थी सरू करीने इस वीशन पूर्वे 9 लाख वर्षुदी चालेलो छे गणो लांबो आज युग छे त्यारबाद मध्य पूरातन पार्षान युग जे ने आपने मीडल पिलियोलिथिक येज तरीके ओडखिये छे जे 9 लाख इस वीशन पूर्वे थी सरू करीने इस वीशन पूर्वे 40,000 वर्षुदी चालेलो छे अने त्यारबाद अपर पिलियोलिथिक येज जे उच्च पूरातन पार्षान युग जे ने आपने जो समय ना अनुक्रम मा मुकिये तो इस वीशन पूर्वे 40,000 वर्षुदी शरू करीने इस वीशन पूर्वे 10,000 वर्षुदी चालेलो छे पूर्व पूरातन पार्षान युग युग मा एनी जरा अपने वाद करीये तो मानव जीवन आप सव जानोचो तेम खुबज अस्थीर अतो मानवी पृथ्वी नी सपाटी उपर ज्यां कई खोराक मले ज्यां कई पाणी नी सुविधा मले त्या त्या भटक्या करतो हो तो यह नोँ भटकतू जीवन आतो कोई स्थीर जीवन नातो कोई एक जगाए निवासकरी ने वस्तो नातो ज्यां जंगल मां सिकार करवानी सुविधा मले पिवाना पाणी नी सुविधा मले त्या थोडोक समयरे वडी पाचो वे आगलवदे त्या थी आगलवदे त्या थी आगलवदे एम करतो करतो पोतानू भटकतू जीवन ए वितावतो हो तो यहने न पोताना आहार नी क्रियानू पुरू भान अतू, न कपडानू भान अतू, के न रेठानू अतू। यहले साव अस्थिर जीवन, अस्थाई जीवन यह जीवतो हतो। मनुष्यना आवास, खोराक अने वस्त्रनी ते समय बिलकूल व्यवस्था नो थी। मानवो समूमा सिकार करीने खोराक नो खोराक नी प्राप्ती पन करता, अने खोराक नो संग्रव पन करता हता। इटले समय जता ते क्यारेक क्यारेक गुफावो मा आश्रय लेतो हतो। आ समय मनुष्य सिकारी जीवन अने खोराक ना संग्र करनार तरीके ओलखवामा आवतो हतो। आ मानवीने हंटर एन फूड गेधर तरीके पन ओलखी सकाए। तेनी मुख्य जरूरियात कई हसे आप सव जानोच। मात्रने मात्र खोराक, to get food. अने ए माटे तेने शिकार करवो, जरूरी हतो। अने शिकार करवा माटे कोईक हतियारो नी जरूर, ओजारो नी जरूर हती। तो आवा ओजारो प्राप्त करवा माटे बहु स्वाभाविक छे के ते जेकाई पहाडो नी तलेटीमा पाशानों मले, ए लईने शिकार करतो। जेवा, अने जेकोई जग्याए थी, जेरीते प्राप्त थाए, ए मात्रने मात्र पाशानों नो उपियो करतो। आपाशानों कोई आकार वाला नो ता, के कोई ढब वाला नो ता। जेवा, अने जेरीते एने ज्याथी मले, तेवाज पाशानों नो ते उपियो करतो। माटे एने पूर्व, पूरातन पाशान यूबतरीके ओलखवा मावेज। समय जता, तेने हम लाग्यू, क्या पत्थरों थी, शिकार बहुत थतोन थी, अने खुब परिश्रम पड़ेज। क्या रेक तो आखोने आखो दिवस पड़ेमा विती जाईच। क्या रेक तो बब्बे त्रंतन दिवस तुदी भूख्या पन रेवू पड़े। तो एवा आप पत्थरों मती ओजारों बनावी सकाई खरा, अने जो बनावी सकाई तो एनो उप्योक करी ने जड़प्ती सिकार करी सकाई। सिकार करी सकाई एटलू नहीं, खौराक नी प्राप्ती पर करी सकाई। अने जो वधू खोराक मले तो एनो संग्रहपन थाई सके। इतला माटे एने सडुवात माँ पत्थरों ने कापी ने के पची घसी ने एने आकार आपवानो प्रेत्न करे। आ आकारों माँ हाथनी कुहाडी, हेंड एक्स, अने खंडक उपकरन जैने चौपिंग केज, ए बे साव सादा अने सरण हथियारो तेने सोध्यार अथा बनार्या, अथा एनुँ सर्जन करिय। भारत माँ शरुवात माँ आ युग माँ एदले के पूर्व, पूरातन, पाशाण, युग ना आ बन्ने ओजारों कया कया हाथनी कुहाडी अने खंडक उपकरन, मतलब के हेंड एक्स अने चौपिंग, ए बन्ने अत्यारे हाल, आपना भारत माथी छुटा पडेला पाकिस्ताननी सोहन नदीनी घाटी माथी गणा अवशेषो अने आ प्रकारना ओजारों मली आवे आछे, कई नदी याद राग्जो, हालना पाकिस्तानमा आवेली सोहन नदीनी घाटी माथी आ आपनने मले आछे, आ युग माँ मुख्यत्वे सब्यताओ खुबज आदीम कक्षानी अथ आदीम अवस्थामा हति अनने त्यानी वसाहतो मुख्यत्वे नदियों नी घाटी ना प्रदेशमा हति भारतमा अन्य भागो मा जे वाके नर्वदा नदीनी घाटी महराश्थमा प्रवरा नदीनी घाटी आंध्रप्रदेश, करनाटक, मध्याप्रदेश, उत्तरप्रदेश, बिहार, पस्चिम्मंगार, ओरिशा अने असम नी नदियो नी घाटियो के तट प्रदेश मां अनेक स्थळोए थी आवा युग ना ओजारो अने अवशेशो प्राप्त थया जे त्यार बाद आपने जोईए तो मध्य पूरातन पाशान युग युले के Middle Paleolithic Age मां मनुष्ये पोताना साधनों, हथियारों अने ओजारों ने वधारे उप्योगी, वधारे सुंडर अने वधारे हलका बनाव्या पूर्व पूरातन पाशान युग ना अथियारों ने ओजारों मुख्यत्वे क्वाडजाइट पत्थर माथी बनेला हता मित्रो अखास याद लग्जों पूरव पूरातन पाशान युग ना अथियारो एक वाजजाइट पत्थरों मती बनेला अता जयारे हवे मद्यपाशान युगम ना ओजारो एक जैसपर जैसपर अने चर्ट जेवा चक्मक के चमकता पत्थरों मती बनवा लाग्या आ एक मोट्टो फेरफार परिवर्थन ए युग परिवर्थन नी साथे आवे होची। आ युग ना फलक्थी बनेला हतियारो मा वेधक येलेके बोरर्स पची खूराचनी येले स्क्रेपर अने अनिदार येलेके पॉइंटेड वगेरेनो समावेश थाई छे। याद रग्जो मित्रो एक वेधक बीजू खूराचनी अने त्रीजू अनिदार पाशाण। आ समय मा क्यांक क्यांक हाथनी कुहाडियो लेके हेंड एक्स पड़ प्राप्त थाई छे। आपने जे पूरातन के मध्य एवा जे भाग पाडिये छी एए एकदम वाटर टाइट कंपार्टमेंट जेवार ना थी। इलेके चूस्त आज वर्ष्ती सरू थवे उना कई शकाए पन ओजारोने आधारे आपने आई यूग अथा तो आई यूगना भागो विभागो आपने पाडिये छी। इटले आम पुरातन पाशान यूग नी संध्याटाने अने मध्य यूगना उशह काले बन्ने प्रकारना ओजारो आपने उत्खनन करता मली आवे जी। इटले थोड़ाक पुरातन पाशान यूगना ओजारो पन वपराताज होई, हतियारो वपराता होई। परन्तु, नवा ओजारो ने नवा हतियारो एमा उमेराता गया, एने परेणा में आपने आई यूगना विभागो पाडी शकिये छी। खासकरी ने, आ समय ना भारत मा थी मली आवेला मुख्य सळो मा बेलन घाटी जे उत्तर प्रदेश मा आवेली छे। त्यार पची उडिशा लेके ओरिशा अंध्रप्रदेश कुरुष्णा घाटी लेके कुरुष्णा नदीनी घाटी जे करनाटक मा छे। बची धसान तथा बेटवा घाटी मध्यप्रदेश मा आवेली छे। सोन घाटी जे मध्यप्रदेश मा आवेली छे औने नेवासा जे माहरष्ट मा आवेली छे। राजस्तान और गुझरात, वगेरेनो समावेश, आपने आ समय ना वीभागों मा करी शकिया। मद्य पूरातन पाशान युग मा पन मनुस्य ख्वाराक नो संगर करतार एटले के फूड प्रिजर्वेशन अथा फूड गेधरर तरीकेज रहो हतो परंतु अग्नी ना उपयोग थी ते परिचित थायो मद्य युग मद्य पूरातन पाशान युग अईया जुदो पड़े छे तमे जोई सकोच अग्नी नी सोद फायर नूँ इन्वेंशन ये बवग मोटी एक अइतियासिक घटनाच अने एटलेज आपने येने मद्य पूर आतन पाशान युग ये जे अगनी नी सोध थाता और नाथी परिचित थाता ते गुफाओ और कोतरों मा अग्नी प्रक्टावा लाग्यो और ते द्वारा ते वण्य प्राणिओ जंगली प्राणिओ और आक्रमक प्राणिओ थी स्वरक्षण करता पन शीख्यों आ युग मां मुरुतक संस्कारों नी पद्धती पण अस्तित्व मां आवी होवी जोई है। जेथी मानवी सामाजिक क्रियाओ साथे पण धीरे धीरे संकलायों। खुब महत्वनी वात ये छे के नुतन पासान युग मां तामबानी सोद थाईचे। अने आपने जानिये छे तेम नुतन पासान युग दर्म्यान तो खुबच मोटी क्रांती थाईचे। कांके तामबानी सोद ये बहुँ मोटी सोद छे। अने ए सोद द्वाराज आपने जान्थी आपने ए प्रकारना कॉपर होड्स विस्तारों मली आवया छे। ए विस्तारों भारतमा थायेला उत्खनन दर्म्यान जान्थी मली आवया तेमा दक्षिन हरियाना उत्तर राजस्तान, गंगा यमुनाना मेदानों प्रदेश, छोटा नाकपुर नो उच्य प्रदेश अने मध्य प्रदेश नो समावेश करी शकायेचे। उपर ना प्रत्यक विस्तार मा बनती कलात्मक चीजों नी आगवी लाक्षनिकता हो हती। शरुवात मा तो ते पित्तल नी धातु मा थी बनेली चीजों नो मुख्यक सेत्र तो गंगा यमुनाना दो आबना मेदानों ज हता। केमके ए धातु एलेके मेटल नी त्या स्पस्ट पने लाक्षनिकता निहालवा मलती हती। ए त्याज विशेष प्रमाणमा एलेके भुघर्ब मा थी खोदी काडवामा आवती हती, उत्खनन द्वारा, माईंस द्वारा ए प्राप्त करवामा आवती हती। उपरियोग पांच ख्षेत्रों माथी मलती पित्तळ येके कवापर्म धातु माथी नीचे नी उप्योगी चीजों बनती है ती, ये मा नमबर वन आगन नी सपाट पर धारदार कुहाडियों जेने फ्लेट एक्सिस कई सकायें त्यार बाद दोरी थी बाधवाम आवेला भाला, जैने हर्पून्स केज, पची बेव बाजू थी धार वाली कुहाडियो, डबल एक्सिस, अने त्यार बाद एंटेना जेवो, तलवार साथे जोडायेलो हाथो, एंटेना हिल्टेड, स्वाल्ड, आम गंगा यमुनानों प्रदेश तो, अमुक अमुक समय, नीरंतर, पित्तर नी धातू निकलती जहती, अने बीजी अनेक बाबत ए हती, के छोटा नागपूर ना उच्छे प्रदेश माथी मलती आ धातू माथी बनती, कलात्मक चीजो वस्तुवो, तद्दन जुदीज बात पाडती हती, उन्च गुणवत्ता वाली पन हती, ए बदीज कलाकारी गरी युक्त चीजो नी विश्षिस्टता ए हती, के ते खोदकाम करता इट आकार ना धातू ना गठा रूपे मली आवती, अने खास करी आ प्रकार नी लाक्षनिक ताओ धरावनारी ए बनती हती, अने एक बाबत ए पन छे के अहीं उत्तर भारत ना सब्तसिंदूना मेदान मा, इलेके दोवाब मा मलती, जे सगलीव चीज वस्तुओं हती, ते खुबच ध्यान अने आपलू आकर्षित करेज, ओसीपी संस्क्रूती ए मुख्यत वे, ग्रामीन संस्क्रूती अने कुरुशी व्यवसाई साथे, संकल दाएली विशेश तह आपनने जोवा मलेज, केमके ते समयना त्याना लोको चोखा, जव इलेके बारली अने लंगमेंस नी खेती करता हाता, तेमज पशुओं ना पालननों व्यवसाई पन करता हाता, जेमा गायो, बढदो, गेटा, बकरा, भूंड, गोडा अने गोणों समावेश थतो हतो, OCP संस्कृती ना समयमा गामळामा खुल्ला खुबज नाना कदना हता, अने आ संस्कृती साथे एना स्थलो, जे साइड्स केवाई छे, मोटे भागे जुडाएला हता, आम छता सगन रिते वहचाएला हता, आ गामळाओना घरो, वांसना बांब बांबुओ ना गोठवी ने घरो बनावामा आवता हता, वांसना बांबुओ आला अने उभा गोठवी ने तता तेनी छत अने दिवालो बनावी ने, माटी माथी बनावी ने, तेमाज फ्लोरिंग पड माथी बनावी ने, घरो बनावामा आवता हता, अन्य कलात्मक चीज वस्तुवों कांतो प्राणियों नी अने मानवियों नी आक्रुतियों पित्त अने त्यार पचिये नी मिस्र धातू कांसा नी धातू ने अतिशय गरम करी तेने बीबामा धाली ने बनावामा आवती हती। तेमाज बीबामा धाली ने तामबाम अथ्वा पक्वेली माटी माथी केटलाक अलंकारों पण बनावामा आवता था। आ अलंकारों खुबर सुंदर अने कलात्मग हता। जेनो आपनने नुतन पार्षाण युग माँ सिंदू खाटी अथा सिंदू नदी नी खिण नी गाटी माँ थी। आपनने जे बे मुट्टा नगरों मली आव्या इस मिशन ओग्णी सो एक्वीस माँ अने ओग्णी सो बावीस माँ अनुक्रमे हडप्पा अने मोहिं एम बे जे नगरों मली आव्या एक रावी नदी ने काठे थी अने बीजू सिंदू नदी ने काठे थी। ए बनने घाटी माथी जे आपनने बे मुट्टा नगरों मली आव्या एमा जे उत्खनन करता जे अलंकारों मल्या छे ए अलंकारों खरे-खर जोवा जिवा छे। त अर्थात हडप्पन संस्क्रूती, मुँ ते समय नू जे बंदर लोथल छे, जे आपना अम्दवाद जिल्ला मा, धोलका तालूका मा आवेलू गणू नजिक अम्दवाद थी बंदर छे, जूनू बंदर, एना अउशेशो छे, त्या जे म्यूजियम उभू करवा मा विव छ त्या डाबी बाजू ए, थोड़ाक आगल जहिए, तो दिवाल उपर ए गरेना त्या मुखवाम आवे आचे, उत्खनन करता मड़ी आवेला, एटला सुंदर छे, एमाना केटलाक हारतो, एटला सुंदर अने आकर्शक छे, के न पूछोगा तो आ, हडपन संस्क्रूती नी पूर्वदिशा ए विस्त्रेली, आ, OCP नी साइड्स, हडपन संस्क्रूती नी साथे, कोईक संपर्क धरावती नो थी, एम कही सकाए, OCP संस्क्रूती नू लक्षन दर्शावे छे, के तामरय युगीन संस्क्रूती नू छेल्लू स्वपान, अत्वा छेल्लो तबक्को, ए नौर्थ, इंडियन, ब्रोंज, एज हतू, अने तेनी पच्छी, आवनार ए लोह युग, तेनो पुरो गामी, युग, तेनो अनुगामी युग हतो, अने आ लोह युग, एज माथी, पच्छी, आपने आगल प्रवेश करिये छी, अस्तु जैही, अवे पच्छी नो बीजो तबक्को, आपने शरू करिये छी, अने ते छे, बनास, मालवा, अने दक्षिन भारत नी, चालको लिथिक संस्क्रूती, बनास, मालवा, अने डेककन, चालतो, चालको लेथिक कल्चर, एनी आपने वाद करवाना छी है, चालको लिथिक संस्क्रूती, एवो अर्थ निश्पन्द करी शकाए, तामरे युगनी आ चालको लिथिक संस्क्रूती, खुब सम्रूद्धी, खुब सम्रूद्ध एटले के रीच हती, तेमना धन्दा व्यवसायो, अने साधनो, तथा ओजारोनू वैविद्य, आखे उडीने, वलगे तेवू हतु, माटीना वासनो उपरनू भवमितिक वैविद्य, पूर्ण चित्रकाम, तेमाज काला अने लालरंग ना सुंदर, आकर्षक, तथा चक-चकीत वासनो नी केटलिक विशिष्ट ताओ, ए, आ संस्क्रूती नी साइट्स नी आगवी नाक्षनिक ताओ छे। चालकोलिथिक संस्क्रूती नो अर्थ में तमने कईूतें, तामरे युगिन संस्क्रूती एवो थाईचे। आएक एवो समय हतो, के ज्यारे, मानवो पोताना रोजिन्दा जीवनमा, पाशानों माथी माडीने, छेक धातुओनों उप्योग, पोताना ओजारों अने उपकर चालकोलिथिक संस्क्रूती नो पोताना रोजिन्दा जीवनचरिया माँ, तो केट-केटला साधनों अर्थात इक्विप्मेंट्स जोईए, विचारों तो खरा, आब दा नाना मोटा कार्खानावों माँ, लुहारनी कोड माँ बनावा पड़े, आथी विवित प्रकारना ओजारों साधनों अने आयूधों अर्थार सस्त्रों बनावानूं कौशल्य तथा कारीगरी ना तेवों जानकार हता एम जरूर कई सकाए, आये केवों युग हतों के जारे लोको धिमाताप माने पित्तरने ओगाली तेमा बीजी धातुओं ने भेणवी औने पाची गर्म आपी ने विविद्धातुओं मिश्र करवामा आवती हती अने तेमा थी पची बीजी खुबज मजबूत अने टकाव चीज वस्तुओं बनावामा आवती हती एक बाबत एपन नोधपात्र छे के चालकोलिथीक संस्क्रूती नू उत्तम अने श्रेष्ट उदाहरन ए या सिंदूखिननी संस्क्रूती बनने स्थळो ए वास्तोमा बदिस सगवळणो धरावती नगरीय संस्क्रूती लेके टाउंड सिविलाइजेशन हती ज्यारे आ भारतनी मध्यमा पूर्वमा अने दक्षिना प्रदेश्वमा आवेली साइट्स ए वास्तोमा तो तेथीज तेने चालकोलिथिक संस्कुरुती तरीके नामा भीधान करवामा आविव जे। अने येनो स्थान तथा येनो दरज्जू पन सिंदुखिन नी संस्कुरुती करता थोड़ोक जुदो पड़े जे। चालकोलिथिक संस्कुरुती नो समय विशे जो आपने वाद करिये तो आज संस्कुरुती ओ क्या था बनास मालवा जोरवे वगेरे स्थानों मा विकास पामी हती। मुलबूत रिते एवा सम्मुदायने लगती के जेमनो लीला चना, काला चना वगेरेने समावेश तेमनी खेती मा पन थतो हतो। तेमना पीणा जो जोई तो जौरवे नी वान्गी नी गेराजरी मा अर्ध प्रवाही वान्गीयो के पीणा तैयार करवा मा आवता हता। अन्य वान्गियों मा जोईए तो चालकोलिथिक साइड्स एलेके वसा हतो ना लोको खौराक मा खुबज अगत्यनी वान्गियों मा माचलियों अने प्राणियों ना मांस नो समावेश थतो हतो माचलियों ना हालका और माचलियों ने पकढ़वा माटे ना अंकोडा इलेक हुक्स नो तेओं माचीमारी मा उपयोक करता हाता आ समय ना अलंकारों नी जो आपने वाद करिये तो आ संस्क्रूती ना लोको शरीर उपर मत्रबेज वस्तरों धारन करता हता अने व्यक्ति गत्री ते जे अलंकारों लोको पेरता हता तेमा अर्ध किम्ती पत्थरों पाशानों अने विंदेला मोती माथी बनावेलाओनों समावेश थतो हतो जे किम्ती पत्थरों अलंकारों मा ते वो उप्योग करता हता तेमा चालसे डोनिक जासपर इलेके मनी अने अकिक इलेके एक्टे कारनेलियन इलेके लाल पीडा रंगना नंगो वगेरेनो समावेश थतो हतो मित्रों अने अलंकारों मा हवे नविंत आवेश जे मा चालसे डोनिक जासपर इलेके मनी अकिक इलेके एक्टे कारनेलियन इलेके लिला पीडा रंगना नंगो नो समावेश इलेके अने उमेरो थाए जे इतले नुतन पार्षान युगनी आपन एक लक्षन जे तेमना धन्धा उद्योगो अने व्यवसायो विश्यव जो वाद करिये तो चालको लिथिक संस्कृती ना लोको ना व्यवसायो मा नीचेनी बाबतों मा समावेश करी शकाए खासकरी ने नंबर एक खेती, नंबर बे पशू पालन, खासकरी ने पालतू पशू जेमा गेटा, बक्रा, बलडो, भ्यासो अने बूंड वगेरेनों समावेश थाए छे त्रीजू माची मारी, इलेके मत्स्य उद्यो, चोथू केटलाक लोको तो खेती पण नोता करता, ने खेती माटेना साधनों पण नोता बनावता, इवा लोको पण हजुए हता परन्तु निस्चीत वजनना, कांतो, पित्तलना, इलेके कौपरना, अथवातो लोखननना, इलेके आयरनना, बाट अने वजनिया पण बनावता हता जे ततकालीन समयना लोकों ने खुबज उपयोगी हता आम बाट इलेके वजनिया बनावानों हुन्नर उद्योग आ समयमा विक्सेओ हतो एक खास नोध पात्रज एज रिते सोनी काम अने जड़तर काम लेके मिनाकारी गरी शैली नूँ जड़तर काम ना उद्योग धन्दा ओपान आज समयमा विक्सेला आपने जोई सकिये जे खास करीने एमना इक्विपमेंट्स लेके साधनों ने ओजारो नी जो सविस्तर बात करिये तो चालको लिथिक संस्कृतिना समय दर्म्यान पित्तल ताम्बू के कासानों उप्योग वासलों, साधनों, ओजारों, शस्त्रों वगेरे बनावामा एलोको करता हता ए वाद साची परन्तु आधात्यों मर्यादित प्रमाण माज उत्खनन करता मलती हती तेथे तेनों व्यापक प्रमाण मा उप्योग हजु विक्सियों नोतों करके हजु उत्खनन करिया पन प्रमाण मा एटली बदी विकास पामी नोती चालको लिथिक संस्कृती ना लोको आथी पाशानों माथी बनावेला साधनों अलंकारों अने शस्त्रों नो उप्योग करवापण हजु ए टेवाएला हता नूतन पाशान युगदर्मियान शरू कराएला धारदार पालीस कराएला चक चकीत अने खास प्रकारना आकार आपेला तेमा धारदार पाशानों माथी बनावेला साधनों इलेके टूल्स आई युगमा चालको लिथिक युगमा चालू रेवापाम्या हता ताम्बू अने तेनी काची धातूनों उपयोग चालको लिथिक युगदर्मियान लोको कुहाडियों, चप्पा, छरी, भाला, माचलियों पकडवाना अंकोडाओ, इटलेके हुक्स, टाकनियों, इटलेके पीन्स, मजबुत दोरडा, सुथारना लोको अत्यारे जे प्रकार वाप्रेची ते प्रकार नी फरसी वगेरे साधनों बनावामा धातू अनो पन उपयोग करता हता, तेमाद लाकडाओनों पन उपयोग करता हता, धातू लाकडाओने पाशानों माथी आ प्रकारना साधनों ओजारों शस्त्रों वगेरे बनावामा अवता हता, धातू वग ना माइक्रोलिथिक साधनों तो बनावानू लगबग हजुए सर्मसामानिय लक्षन आई युगमा हतु। खोराक बनावानी प्रक्रियामा पत्थरों ना उपर नीचे बे गोडाकार खील अने माकडी अने हाथावाली गंती नो पन उपयोग शडू थयो हतो। खासकरीने खल अने दस्तानों यलेके नानी मोटी कुटवानी हथोडियोनों स्टोन, ग्राइंडर्स अथा मिलर्स एंड हार्मर्स नो पन वधू प्रमाणमा उपयोग लेवामा आवतो हतो। आम आपने जोई सकिये छे के आ युग ये केट केटलू वैविद्य धरावे छेक पुरातन पाशान युग थी शरू करीने, नूतन पाशान युग सुधीनी, लांबी प्रक्रिया, इलेके इस्विशन पूर्वे 25 लाख वर्स ती शरू करीने, इस्विशन पूर्वे 1000 सुधीनी, आ 25 लाख वर्स नी अखी दिर्ग अने लांबी प्रक्रिया मां मानव जाते केट केटलो अने जड़पी विकास करे होचे। समय नो गालो गणो लांबो छे एवाद साची, परन्तु मानव जातना विकास मा पड़ एटलो ज दिर्ग काल व्यर्तित थहेलो छे, एपन आपने जानिये ची। तो आवी एक बहुत महत्वनी वाद आचे, के मानव जात ये जे प्रगती करी छे, जे विकास करे होचे। अने मानव जाते पोतानी जंगली अवस्ता मा थी क्रमशह विकास पामी ने सु संस्क्रूत अवस्ता तरब जे गती करीछ, जे प्रगती करीछ, यानी ऐतियासिक गाथा एक खुबज रोमांचक छे, खुबज जानवा जेवीचे। आ इतियासिक दिर्ग गाथा मां, तो केट-केटला समय ना पाणी जल वही गया जे। जेमके नदीनू उद्गम स्थाम परवतो ना सिखरों होए, त्याथी नदी रूम जूम रूम जूम करती, पहाडों ना ढोलाओ परती वेती वेती, ए नीचे तलेटी मावे छे, त्यारे, अने ए समय दर्म्यान, येने केट-केटला व्रुक्षों, वनराजियों, गास, छ परवतों नी गुफा जेवी साइट्स माथी पसार थवू पड़े छे, अने त्यार बाद ये तलेटी मावे छे, तलेटी माथी आवी ने पन ए मेदानों मा धीरे धीरे उच्च्य प्रदेशों मा थाईने आगलवते छे, अने एम करता-करता अनेक गामों, अनेक शेरों मा सर्पाकारे वेती-वेती नदी छेवटे छेक सागर ने मले जे, आ परवतों नी टोच, एलेके शिखरों मा रहेलू उदगम स्तान, अने सागरों साथे नू एनू मिलन स्तान, एम जन्दी नदी नी पन, सरीता नी पन, एक आखी लांबी गाथा छे, अितियासिक गाथा छे एवीज आपनी या मानव जातनी विकास नी पने गाथा छे, एने आपने जरूर जानिये अने पिछानिये, अस्तु जैही त्रिजो तबको छे, ए चित्रित करेली राखोडी रंगना साधनों नी अने वासनों नी संस्कृती नी वात आपने करवा ना छे, जैने आपने पेंटेड ग्रे, वेर, कल्चर तरीके उड़किये छे, पेंटेड ग्रे, वेर, कल्चर ए चित्रित करेला वासनों, एले के राखोडी रंगना वासनों नी आपने जैर्थी प्राप्ती थाई, तेनी वात आपने करवानी छे खुब महत्वनी वात ए छे, कि आ संस्क्रूती ए पड़ एक विशिष्ट संस्क्रूती विखसेली छे, जैना समयमा, जैनो जो समयकाल आपने गणिये, तो इस्विशन पूर्वे आठ जार थी सरूकरी ने, एक जार वर्ष्णों मुकी शकाय, एमा ए चित्रित करेला राखोडी रंगना वासनों नी संस्क्रूती ए लाल अने काला रंगना वासनों नी संस्क्रूती नी अनुगामी एलेके पच्छी थी थाई गेली ए संस्क्रूती छे, अने ते काला लाल रंग ना वासणों नी संस्क्रूती एटले के ब्रो कल्चर साथे संकलाएली अने चालती पन जोवा मलेज आम छता PGW Painted Gray Wear Culture मुख्यत्वे गंगा ना पूरुवन भागमा आवेला मैदानो तेमाज मद्यपार भारतमा सव विशेश अपने जोवा मलेज त्यानी खास लाक्षनिकताओ जो आपने जोई ए तो PGW Culture एम टुंका नामे आपने ओलखिये Painted Gray Wear Culture एने टुंका नामे जो आपने ओलखिये PGW Culture ए शैलीनी द्रश्टिये विशिष्ट लक्षणों धरावती संस्क्रूती हती आज संस्क्रूतीना केटलाट लक्षणों अगावनी संस्क्रूती करता तद्दन भिन्न हता अने तेथी तो ते अलग तरी आवेज पेल्लू जो एनू लक्षण जोईये तो राखोडी रंगना वासलू छक चकीत अने सुन्दर चे के वाँ छे? राखोडी रंगना, ग्रेर पेंटे, राखोडी रंगना छे, पछी चक-चकीच छे, अने सुंदर छे, बीजु जो एनू लक्षन जोईये तो, लगबग दरेक वासनों उपर, विविद भावमीतिक आक्रूतियों, इले जोमेट्रिक, जोमेट्रिक पैटर्न्स इलेके काला रंगनी थी, चित्रित करेला ये वासनों छे, आ पीजी डबल्यू संस्क्रूति, ये मुख्यत्वे, ग्राम्य विस्तारों, अने साथे साथे, नगरों नी केट्लिक वसाहतों मा, इलेके सेटल्मेंट्स ओब स्मॉल टाउंस, मा पन जोवा मले जे, अहीथी, उ पाली चीज वस्तवो, अने लोखन नी धातूनी प्रक्रिया द्वारा बनेली चीज वस्तवो मलियावी हती, जो, अहीथी, एक नवोज युग शडू थाईज, कारके अगाउ अश्वो थी, तेओ अजान आता, तो इना अश्वो नो उमेरो थाईज, अगाउ लोखन नी ध जातू थी तेओ अजान ता, तो इना लोखन नी धातूओ उमेराईज, अने त्री जीव बाबते छे, के आब दीज, चीज वस्तवो मां, क्यांक, क्यांक, हाथी दांत मां थी बनेली, सरस्मजानी कलात्मक चीज वस्तवो पड, आपनने मलियावेज, अफिकाना सहराना जातूनो पट्टो बुगर्ब माथी शोधी कड़ायेओ छे, याद राग जो मित्रो, आफ्रीकाना सहराना रण्थी सरूकरीने, छेक चीन ना मध्यभाग सुधी, आपनने आखो पट्टो लोखन नी धातूनो पट्टो मलियावेज, अने बुगर्ब माथी एने शोधी का भारत ना हालना राजस्तान, डिल्ली, उत्तरपदेश ना विस्तारो नो पट्ट एमा समावे स्थतो होवा थी, त्या पट्ट उत्खन अनकरीने आ लोखन नी धातू शोधी काडवामा वीजे, पांचमी बाबत तेनी विस्तिस्ता जो रजु करिये तो, PGW नी अत्यार सु हाजणी तो, खेती करता, ना ना घाम्लाओं मा आवेला थी, जारे केटलिक साई्ट्स, विसार, सग्वड युकतो, आपंणे मली आवेया थी, खासकरीने नगरों मा, केटलिक नगरों मा थी पां आ लोखन नी धातू मली आवी इनी साई्ट्स मा थी, तो, एशेरियों नै म महल्लाओं मा जटा पाका रस्ताओ फरस्ट बंधी बनावामा आवता हता एपड एक नवी विस्षिस्टता एमा उमेर आएजे साथे साथे खेतीनी सिंचाई माटे पाणीनी नहरोनू निर्मान एलोको करता सिख्या हता एक खास नौध पात्रबाबाचे आवीज एक नेर्नू बादकां इस्विशन पुर्वेनी बीजी सदी दर्मियान कावेरी नदी इलेके दक्षिन भारतनी कावेरी नदी उपर ग्रांड एनी कट नामे करवामा आवी हती ए बाबत तेमनी एंजीनियरिंग, आर्कीटेक अने दुशकाल जेवी कुद्रती आफ़तों सामे अगाउथी करायेली व्यवस्थापन इलेके डिजास्टरस मेनेजमेंट जेवी बाबतों ना तेवो ग्ण्याता हता एमात्र ग्ण्याता जनोंता पर तेना निश्नात पन ह एम आपने कबूल करवू रहें। एमना रेठानों, गामों अने नगरों नी जो वाद करिये तो PGW संस्क्रुती ना लोको ना रेठानों ना मकानों रेती, माटी, चूनों औने इटों माथी बनावामा आवता हता। पन हता। गणा गामला केटलाक नगरों नी आसपास पन वसेला हता। अने ए नगरों नी साथे जोडायेला पन हता। राजधानी ना नगर, इलेके वहिवटी केंद्र ना शेहर करता, आ नगरों थोडाक उतरता दरज्जाना हता। अने ग्राम्य विस्तारों ना वसा हतो, एना थी थोडिक उतरती कक्षानी हती। PGW संस्कृती नी जे केटलिक साइड्स इलेके स्थडों मली आवेया चे। तेमा उत्तर प्रदेश नू जखे रा नगर नी साइड्स तो एक सुंदर नमूनों थे। जाद रग्जो मित्रों उत्तर प्रदेश नी जखे रा साइड्स इए आ PGW संस्कृती नो उत्तम नमूनों थे। ते फेरली इवेल्यूटेड लेके सुंदर रिते रजू करतो नमूना तरीके प्रख्यात थेलों थे। जे नगरियर संस्कृती पूर्वे नी अथवा अर्धर नगरियर संस्कृती तरीके तेने इतियासकारों वर्णवेज। PGW संस्कृती नी कला कारीगरी विश्ये वाद करिये। तो पेंटेड ग्रे वेर संस्तुती ना लोको कला कारीगरी मां पण आगल पड़ता हाता। सविशेश्तो तेमनी कला औने कारीगरी पक्वेली माटी माथी कीमती लीशा पथरो माथी बनावेली काच माथी चित्रेला इलेके ओपापता चलकता माटीना वासनों अने अलंकारों मा एमनी कलाकारी गरी दिपी उठेज। अने वासरनों उपर पशुओ, प्राणीों ऑने केटलाक मानवों नी पर आकृतियों बारिक सुन्दर कोतरणी करीने एमा जे वासनों उपर चित्रित करवा मावती हती, के कोतरणी करवा मावती हती धातू पात्रों उपर एक खरेखर अध्भूत छे, एक इतियासकार आबाबत ने तो बहु सुन्दर रिते प्रशुशा करता वर्नवे छे. खासकरीने एसिया खंड मा नी PGW कल्चर ना स्थलो अने अवसेशिय नमूनाओ आपनने मली आवे आजे. इस विशन पुर्वे 1000 थी, इस विशन पुर्वे 600 दर्म्यान सोंक, S-O-N-K-H, सोंक जे उत्तर पदेश मा थी मली आवेलू स्थान छे, अथातो साइड छे, एमा थी चित्रीत राखोडी रंग ना वासनों मली आवेला आपनने एक सुन्दर अवसेशिय नमूनों पूरो पाडेज. तो बिजी रिते जोईये तो इंडो आरियन संस्कृती ना लोको स्थालांतर पामीने भारत मा आवेला त्यार्थी, त्यारनी PMAC, YAZ, GCCA, स्वात, इलेके कौपर होल्ड अने PGW संस्कृतियों दर्शावता एशिया खंड माना स्थालों छे. आम तमें आ PGW संस्कृती नी केटली के विशिष्टताओ आप खुप सारी ते जानी शक्या. केटली बदी बाबतो एमा नवी उमेर आईए छे. खासकरी ने लोखन नी सोध पची एमा, एमा थी बनावेला केटला खतियारों, होजारों अने जीवन जरुयातना उपकरणों ए आपने आमा जुवा मलेजे. एटले एम चोकस कही शकाए? के आब आजे नुतन पाश्राण युगनी जे संस्कृती छे. ए आपने आपनी संस्कृती ना प्रचारने प्रसार माटे आपने क्याए लड़ाईयों के युद्धो कर्या ना थी, पन तेने उप्योगी ता वा आदमा ए संस्कृते ना आखी ढालीजे. आपने उप्योगी साधनों, ओजारों, आयुदों, अने आक्रुतियों, वासनों, अलंकारों, ए बदू बनावीने आपने एने उप्योगीता ना खासकरीने उपकरणों मा आपने एने ढालीजे. आपनी विशिष्ट ताचे, आपनी संस्कृती ने युद्धना रस्ते दोरी गया न थी. आपनी संस्कृती ए शांती मैं सहस्तित्व धरावती खासकरीने जे. आपनी संस्कृती ए उप्योगीता ना संदर्भवाली संस्कृती जे. आपनी संस्कृती ए विश्वबंधुत्वने साकार करती संस्कृती आपनी संस्कृती ए देश विदेश मा व्यापार अर्थे आपना व्यापारियो त्या गया जता हता अने आपनी किम्ती चर्जी वस्तुओनो त्या व्यापार करता हता एक बहुँ विसिष्ट मावचे त्या थी अश्वो, सोनू, चांदी अने बीजी केटलिक वस्तुओ आपता हता एने संस्थानों पर कहीं सकाई तो आवी वसा हतो ए ए जमाना मा पर खासकरी ने आपने विक्सावी हती ए आपनी विसिष्ट ताच आपनी आसपासना पडोसी देशों नी जो वाद करिये तो जावा, सुमात्रा, बाली, बोर्नियो, कंबोडिया, चंपा, अन्न ब्रह्मदेश, एटले का हालनू म्यानमार, पची चीन, जापान, तिबेट, स्रीलंका, अफगानिस्तान, इरान, सुधी, आपनी आपना व्यापारियो, आपना संतो, आपना संस्क्रूति ना संभाहको, त्या गया, त्या स्थीर थाईने वस्या, त्यानी प्रजाने, आप आपनी संस्क्रूति, आपना आचार वीचार, आपनी प्रणालिकाओ, आपनी विधियो, अने आपनी पवित्र भाबतो विशे वाद करी, एमने अपनावी, अने एरीते, आखु ब्रुहद भारत, धिरे-धिरे, जे प्राचिन भारतना इतियास्मा सर्जायू छे, एनी आपनी प्राचिन नुतन पाषान युगनी संस्क्रूति नो थोड़क विशेश वाद करी एतो, छेलो जे तबक को छे, ए मेगालिथिक संस्क्रूति नो छे, आ मेगालिथिक शब्द नो अर्थ अने विभावना, जो आपने जोहिए, तो खास करीने, मेगालिथ ए शब्द मोटो पत्थर सामान्य अर्थ मां जो लईए, तो कही शकाए, परन्तु वास्तों मां, अइतियासिक संदर्ब मां जो जोहिए, तो मेगालिथ ए एक मोटो के भव्य पाषान होए छे, के जेनो उप्योग कोई बांधकाम, के कोई समारक ना बांधकाम मांटे लेवातो होए, एम जरूर कई शकाए, एटलूज नहीं, परन्तु ते कांतों तेनो उप्योग स्वतंतर रिते थतो होई छे, अत्वा मोटा अन्य पत्थरों साथे पन करातो होई छे, मेगालिथिक शब्द, ए मोर्टार के कॉंक्रिक ना उप्योग सिवाई, नाना मोटा बांधकामों मां जे मोटार के भव्य पाशाणानों उप्योग जरूरी होई, त्या थतो होई छे, तेने सुचीत करे छे, अन्य आ प्रकाररा बांधकामों ए प्राग इतियासिक कालनी विशिष्टता इलेके लक्षणों डर्शावे छे, परन्तु पाचरना युगो मां आ शब्द ए मेगा मेगालित शब्द ना ए बे शब्दों बनेलों छे, जे प्राचिन ग्रिक भाशाना बे शब्दों मेगास, M-E-G-A-S, मेगास के जेनो और्थ ग्रेट थाई जे, अन्य लिथोस, L-I-T-H-O-S, लिथोस के जेनो और्थ स्टोन थाई जे, एटले मोटो पाशां ए वो थाई मेगालित शब्द नो आम कोईक मोटो पाशां एले के धग्रेट रोक अथवा रोक्स नी साथे जोडाएलों छे, के जेने कोई चोकस आकार और कोई चोकस हेतू के उद्देश साथे कापवामा आवे जे, अथवा तो कंडारवामा आवे जे, आ मोटा पाशां नो विभिन्न युगो दर्म्यान बाहत कामों मा करवामा आवतो हतो, सासे साथे तेना जुदा जुदा भागो कापी ने के कंडारी ने रेठाणों माटे, अथवा कोईक विशिष्ट आकार आपवा माटे करवामा आवतो हतो मेगालित यान संस्क्रूती ना जे विभागो छे एमा पाचल थी मेलेनीसियन, मेगालित, माइक्रोनेसियन, मेगालित, इलेके सुक्ष्म, कोतरनी युग्त, पत्थरोनो युग, अने अरवाचिन बादकामों ववप्राता, विभिन्न प्रकारना पत्थरो, कोटास्टोन, रव स्टोन, मार्बल्स, इलेके पाशान, विविद्रंग ना पाशानों, अने ग्रेनाइट वगेरेमा पाचल थी थवा लाग्यों हतो, आ एसियन मेगालित नी सविस्तर चर्चा जो आपने करिये तो, एसियन मेगालित ना प्राप्ति स्थानों आ प्रमाने छे, इस्ट ए एसिया मा उत्तर नी सैली, दक्षिन नी सैली, अने केप स्थोन सैली नो समावे स्थाईज, जयारे दक्षिन पूर्वा एसिया लेके इंडोनेसियां जीवन्त मेगालित संस्क्रूती तरीके ओलखवामा आवेज, त्री जो भाग ए दक्षिन एसिया नी मेगालित चोथो भाग ए मेलेनीसियन मेगालीट्स नो छे अने पांच मोने छेल्लो माइक्रोनेसियन मेगालीट्स छे मेगालीट्स नी नीचे धटाई गयेला मृत देहो बरीलन्स आपने उत्तर पुरुव अने दक्षिल एसिया माथी प्राप्त थाई छे अने एमाय ते मुख्यत वेतो कोरियाना द्वीप एलेक कोरियन पेनेंसियोला माथी मली आवेजे कोरियाना महाद्वीप माँ उप्रांत चिनना त्रण विस्तारों लियोनिंग, सांडोंग अने जेजिंग माथी पां मेगालीट्स आपने मली आवेजे लेके मोट्टा पत्थरों पाशाणों मली आवेजे चीन मा ताईवानना पुर्वकिना रेथी पन मेगालीट्स मली आवेजे त्यार बाद जापानना क्यूशू अने सिकोकू टापुओ माथी मेगालीट्स मली आवेजे वियेट नामना डूंग नाई प्रांत माथी मेगालीट्स मली आवेजे अने दक्षिनी एसियाना केटलाक भागो माथी मेगालीट्स मली आवेजे जे खास नोध पात्र छे अने केटलाक तो तेने जीवन्त मेगालित तरीके पड़ गोडखवा मा आवे छे खास करीने आ युगमा पोटरीज येले के इस्विशन पूर्वे पंदर सो थी इस्विशन पूर्वे आडशो नो समय जे मुकवा मा आवे छे ए समय दर्मियान केट तरीक वार आपने जोई सकिये के हान नदी ना उत्तर भाग मा ते विश्रेली संस्क्रूती हशे मेगालित नी केटलिक उत्तर ये शेली मा आथी चिन नो उत्तर पूर्व भाग पंद आवी जाये छे चिन मा हान नदी ना उत्तर भाग मा उत्खनन करता मेगालित ना उत्तर एशिया माथी मली आवेला पाशां ना अउसेशो ए खास नद पात्र जे। तेमा उत्थन करता तामाना अनिदार भाला के अनिदार छरा जेवा हतियारो पन मली आवेया जे। केटलाक पूरा तत्व वीदो आ मली आवेला पाशां ना अने तामाना लेके स्टोन अने ब्रोंज डेगर्स सस्त्रों अर्थगटन करता जनावे छेके ते कोई मुख्य सासक के अधीकारियों नी कबरो हसे। अथवा तो कोई असाधारन व्यक्ती, कोई विद्वान पन होई सके, धर्मपुरूष पन होई सके, कलाकार पन होई सके, कोई पन क्षेत्र मां आउटस्टेंडिंग होई, तेनी पन कबरो मां थी मली आवेला आ अवसेशों छे। आमचत है यह 24 कई सकाए के जमीन मा, च throughout कई सकाए के लुट नो माल संतार वा मां ते जमीन मां खोदीने पन दाठवा आवेलो हुए, अथवा काम चलाओ खोदकाम करीने मुरूत देहो नी साथे, ते मुकवा मा आवे होए, ते वू पन कही सकाई। मुख्य भाग नो होई सके। मुख्य भाग नो होई सके। मुख्य भाग नो होई सके। कोरियाना नर्याकीना रना प्रदेशोमा तेनी सविशेश वेंचनी जोवा मले छे। केप्स्टोन शेली नो समय गालो जो मुख्य तो मुमुन संस्क्रुती इस विशन पूर्वे 700 थी इस विशन पूर्वे 550 ना पाचला दायकाओ सुधी मुख्य शकाई। अल्बद तेनों मास्काव मा उप्योग मुमुन संस्क्रुती ना सरुवातना समय माज सरु थाई गयो उतो केप्स्टोन नू द्रष्टान एक खास मली आवे छे। अने ते D-E-O-K-C-H-E-O-N अने C-H-E-N-G-W-O-N चांगवन नामना स्तले थी मली आवे छे। आवे द्रष्टान जोता एम लागे छे के ते लम्चूरस आकार ना कैप्स्टोन शेली ना मेगा लीच छे। पूरा तत्मवीदो आज थापत्यने चोकस पने केटलाक शेत्रपनू हशे। तेम कही सकता नाथी। छता तेना प्लेटफर्मन मापीने जनावीचे। के ते समग्र रिते 56 by 18, 56 by 18 मीटर नी साइज माँ अशे। तेम चोकस कही सकाए। अस तो जय हिन, जय गोजरा। स्वाध्यायः परमंतपहा। स्वाध्यायः परमंतपहा। हमाद्यायः परमंतपहा कना परम functionella